हेलो एवरीवन, मैं Dr. Aarti Aggarwal आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल डिवोशन फॉर डिवाइन में। सबसे पहले सभी माताओं का ahoyiashtmi की पूजा के लिए बहुत बहुत बधाई। ahoyiashtmi का व्रत ऐसी मान्यता है कि माताएँ अपने बेटों के लिए करती हैं, पर कभी आपने सोचा है कि ये व्रत सिर्फ बेटों के लिए ही क्यों? क्योंकि ये व्रत सिर्फ बेटों के लिए नहीं, ये व्रत संतान के लिए होता है और संतान के लिए व्रत करती है माँ। माँ एक माँ तब कहलाती है जब वो संतान को जन्म देती है, और संतान चाहे बेटी हो चाहे बेटा, पर वो संतान है। तो इसलिए ये व्रत बेटे या बेटी दोनों के लिए होता है। तो इस व्रत में आप करते क्या हैं? इस व्रत में अहोई माता से अपने बच्चे की, अपने संतान की सुख शांति, उसकी लंबी आयु के लिए हम ये व्रत करते हैं। तो इसके साथ हम क्या ऐसा करें कि सिर्फ बच्चों की लंबी आयु ही नहीं, बच्चों को सही मार्गदर्शन मिले अपने जीवन में। क्योंकि पैंडमिक के टाइम में आपने भी नोटिस किया होगा कि बच्चे बहुत डिस्टर्ब रहते हैं, बच्चों की स्टडीज़ डिस्टर्ब हो गई हैं, बच्चों के सोचने का तरीका चेंज हो गया है, बच्चों का ही क्या, हम बड़ों का भी चेंज हो चुका है। तो बच्चे अपने जीवन में कैसे मार्गदर्शन पाएँ, कैसे सही रास्ता चुनें, कैसे बड़ों का सम्मान करें, जो बच्चे दिन पे दिन भूलते जा रहे हैं, क्योंकि पैंडमिक ने बच्चों का दिमाग बिल्कुल ही चेंज कर दिया है, उनके माइंड में ऐसी चीज़ें भर दी हैं जिसकी वजह से वो डिस्ट्रैक्ट ज़्यादा हो रहे हैं। तो हम ऐसी कौन सी रेमेडी करें जिससे हम अहोई माता से प्रार्थना कर सकें कि अपने बच्चों को हम अच्छा जीवन तो दें ही, उसके साथ में उनको मार्गदर्शन भी दें। उसके लिए एक छोटी सी रेमेडी लेकर आई हूँ। इस रेमेडी को करने से आप अपने बच्चों को स्वस्थ जीवन के साथ, लंबी आयु के साथ साथ सही मार्गदर्शन भी देंगे, ईश्वर का आशीर्वाद दिलवाएंगे, अहोई माता की कृपा करवा पाएंगे। ये रेमेडी हमें उस समय पे करनी है जिस समय हम अहोई माता की कथा सुनते हैं, उस समय इस रेमेडी को करना है। और फिर रेमेडी का जो सामान जो हम रेमेडी में इस्तेमाल करने वाले हैं, उस सामान को ले जाके अपने घर के मंदिर में रखना है, डेली उसको धूप बत्ती दिखानी है। ठीक है, तो आइए देखते हैं छोटी सी रेमेडी क्या है।
आइए तो रेमेडी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है एक भोजपत्र। भोजपत्र आपको किसी भी पूजा पाठ की दुकान पे जहाँ सामान मिलता है वहाँ पे मिल जाएगा। तो आपको पहले भोजपत्र लेना है, फिर आपको लेनी है अनार के पेड़ की लकड़ी। ये अनार के पेड़ की लकड़ी या कलम अगर आपको मिल जाएगी मार्केट में आराम से, आप ये ले सकते हैं। अगर कलम मार्केट में ना मिले तो आप नॉर्मल अनार के पेड़ की लकड़ी को भी तोड़ के इस्तेमाल कर सकते हैं। लाल चंदन लेना है, चाहे तो आप लाल चंदन को घिस के उसका पेस्ट बना सकते हैं या रेडीमेड पेस्ट जो आता है वो भी ले सकते हैं। इस पेस्ट से आपको इस भोजपत्र के चारों कोनों पे राम लिखना है, हाँ, कुछ इस तरह। अब इसके बाद आपको माता पिता का नाम लिखना है और साथ में लिखना है उनका गोत्र। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल बना के दिखाती हूँ।
देखिए, आशा माता का नाम, दीपक पिता का नाम और गोयल उनका गोत्र, इस तरीके से आपको लिखना है। उसके बाद आपको एक मंत्र लिखना है और उसके बाद अपने संतान का नाम। यदि किसी के पास एक से ज़्यादा संतान है तो हर संतान के लिए आपको अलग-अलग भोजपत्र बनाना होगा। ठीक है, तो आइए वो मंत्र भी लिखते हैं। ये देखिए, ये इस तरीके से आपको मंत्र लिखना है। मंत्र कुछ इस प्रकार से है, ओम एम ह्रीम हनुमते रामदूताय नमः, और उसके बाद आपको संतान का नाम लिखना है। मंत्र आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा है। उसके साथ में आपको करना क्या है, ऐसे तैयार करने के बाद आपको एक तुलसा जी का पत्ता, कुछ गेंदे के फूल की पत्तियां इसमें रखनी है और प्रार्थना करनी है कि आपके संतान को सुख समृद्धि मिले, उनको सही मार्गदर्शन करने की का रास्ता दिखे और वो सही मार्ग पर चले। इस तरीके से प्रार्थना करने के बाद इसे फोल्ड कर दीजिए और एक इस तरीके से पीले रंग के कपड़े में इसे बांध दीजिए। क्रॉस में बांधना है इसको, ऐसे क्रॉस में बांधना है। इस तरीके से इसको रेडी करना है जिस समय पे हम कथा करेंगे ahoyiashtmi की।
देखा कितनी इजी रेमेडी है। ये रेमेडी कीजिए और इस रेमेडी को करने के बाद आप जो पोटली आपने बनाई है, इस पोटली को सबसे पहले कथा के समय में वहाँ रखिए, जहाँ अहोई माता के सामने धूप बत्ती दिखाइए और उनका आशीर्वाद प्राप्त कीजिए। उसके बाद इस पोटली को उठा के अपने घर के मंदिर में रखिए और डेली उस पर धूप बत्ती कीजिए। इसमें जो सामान हमने यूज़ किया, जैसे कि भोजपत्र होगा और हमारा अनार की लकड़ी हुई, ये आपको ईजिली मिल जाएगा, जो कि पूजा पाठ का सामान जिस दुकान पे मिलता है वहाँ आपको मिल जाएगा। फिर भी किसी को कोई चीज़ अगर नहीं मिल रही हो या किसी चीज़ के बारे में पूछना हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मेंशन है और जो मंत्र मैंने उसमें आपको स्क्रीन पर दिखाया था वो मंत्र भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तो आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। किसी को कोई भी डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए नंबर पे मुझे मैसेज कर सकते हैं और अपना प्रॉब्लम को सॉल्व करवा सकते हैं। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए मेरी वीडियो को। Thank you so much.